19 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर, 19 नवंबर ब्राजील के लोगों के लिए काफी ज्यादा खास है क्योंकि इसी दिन नेशनल फ्लैग डे मनाया जाता है। 19 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर मैंने इसलिए कहा क्योंकि ये दिन जो है, अगर आप फुटबॉल प्रेमी हैं या फिर आप ब्राजील के फैन हैं तो कभी भी नहीं भूलेंगे। इसी दिन पेले ने वो कारनामा किया था जो आज तक कभी भी किसी भी फुटबॉलर ने नहीं किया था उनसे पहले। दरअसल अपने करियर का हजारवां गोल पेले ने दागा था। मुकाबला था ब्राजील के मराकाना स्टेडियम। एक लाख से ज्यादा दर्शक जो है इस मैदान पे, मतलब स्टेडियम मैच देखने के लिए आए थे। मुकाबला था वास्को और सांतोस के बीच में। सांतोस क्लब के लिए पेले खेला करते थे और इस मुकाबले से पहले पूरी तैयारी कर ली गई थी क्योंकि पता था कि भैया पेले जो है आज के मैच में अपना हजारवां गोल जरूर दागने वाले हैं। तो इसलिए पूरी तैयारियों में बैंड बाजा बारात सब कुछ लेकर आ गए थे आयोजक, और जो दर्शक आए हुए थे, फुटबॉल प्रेमी आए हुए थे, वो भी गिफ्ट्स वगैरह पेले के लिए लेकर आए थे। जो वास्को टीम के जो फैंस थे उन्होंने भी एक खास जर्सी तैयार की थी। एक जर्सी थी हजारवां गोल वाला, क्योंकि पता था, और उन्होंने भेंट करने थे पेले को। और इस खास, इस खास मोमेंट के लिए हर किसी को इंतजार था। इंतजार इसलिए क्योंकि पेले उस समय दुनिया के सबसे ज्यादा लोकप्रिय फुटबॉलर थे, सबसे महंगे एथलीट भी थे। यह खास दिन मुकाबला शुरू हुआ और मुकाबले के कुछ मिनटों के बाद ही जो है पेले ने अपने करियर का हजारवां गोल दागा और ऐसा करने वाले वो पहले फुटबॉलर बने। 20 मिनट के लिए खेल रोका गया था। दर्शकों ने कंधे पर उनको उठा लिया। सारे मीडिया वाले आए हुए थे मैच देखने के लिए। उन्होंने माइक्रोफोन जो है इनके आगे रख दिया, बोला कि आप कुछ बोलिए जनाब। तो पेले ने अपने उस स्पीच के दौरान उन्होंने कहा था कि ये मेरा जो हजारवां गोल है ये ब्राजील के सारी माओ के लिए समर्पित मैं करता हूं। आपको बता दें कि 1966 विश्व कप की नाकामी के बाद पेले ने ब्राजील के लिए फुटबॉल खेलने से मना कर दिया था। उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी थी। लेकिन जब वो स्पीच दे रहे थे हजारवां गोल दागने के बाद, तो उन्हें लगा कि यार कुछ तो खाली है, यार इतनी जल्दी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मेरे पास अचीव करने के लिए, वैसे तो मैंने सब कुछ अचीव कर ही लिया हूं, है ना, हजार गोल मैंने दाग लिए, दो विश्व कप भी मैंने जीत लिए और तमाम अवार्ड्स भी अपने नाम कर लिए, पैसा शोहरत सब कुछ मिल गया, अब क्या है मेरे लिए। लेकिन कुछ एक मन में उनके ना खटक रहा था, ये खालीपन सा था। उन्होंने फैसला लिया कि 1970 जो अगले साल होने वाला है फीफा विश्व कप, वो हम खेलेंगे।
और 1970 का विश्व कप न सिर्फ वो खेले बल्कि इतिहास रचकर उन्होंने फुटबॉल को अलविदा कहा था। हालांकि उसके बाद एक साल के बाद ही उन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा की थी, लेकिन 1970 का विश्व कप सिर्फ और सिर्फ पेले के लिए रहा था, क्योंकि जब उन्नीस सौ बासठ का विश्व कप ब्राजील ने जीता तो आरंभिक जो राउंड होता है उसमें चोटिल हो गए थे पेले और इसकी वजह से वो पूरा मुकाबला नहीं खेल पाए, पूरे टूर्नामेंट नहीं खेल पाए थे, इंजर्ड होकर बैठे हुए थे वो। तो उनके लिए खालीपन सा था दिमाग में यार कि मैंने कुछ योगदान नहीं दिया, हम जीत जरूर गए क्योंकि ब्राजील की टीम इतनी ज्यादा मजबूत थी, इतनी ज्यादा मजबूत थी, पेले खेले या ना खेले बावजूद जीत जाएंगे, ऐसी थी ब्राजील की टीम। हराना किसी के लिए भी आसान नहीं था। और उन्नीस सौ छियासठ उन्नीस सौ छियासठ का जो विश्व कप था वो इंग्लैंड ने जीता था, शायद बॉब चार्लटन की कप्तानी में थी वो। तो 1970 का विश्व कप पहला मुकाबला चेकोस्लोवाकिया से चार एक से यह मुकाबला ब्राजील ने जीत लिया। और आपको ध्यान देने के लिए मैं बता दूं कि जो क्वालिफाइंग राउंड से लेकर फाइनल तक का मुकाबला था, दस मुका, सॉरी बारह मुकाबले हुए थे, सारे मुकाबले जो है ब्राजील ने जीते थे और अच्छे से टोटल दस गोल मारे थे पेले ने क्वालिफाइंग राउंड से लेकर फाइनल तक, और शायद फाइनल में उन्होंने चार गोल मारे थे और असिस्ट छह या सात असिस्ट उन्होंने किया था। एक्चुअली मुझे वो आंकड़ा याद नहीं है। और 1970 का विश्व कप इसलिए भी खास हो जाता है क्योंकि 1950 फीफा विश्व कप में जो ब्राजील के साथ उरुग्वे ने किया था उसका बदला लेना था और उस विश्व कप में पेले ने बदला लिया, क्योंकि जब 1950 के विश्व कप में माराकाना स्टेडियम में ब्राजील को हार का सामना करना पड़ा तो तभी 10 साल का एक बच्चा अपने बाप से वादा किया था कि पिताजी एक दिन मैं आपको ना विश्व कप में जिताऊंगा और अपने दम पर मैं जिताकर आपको दूंगा और इसी उरुग्वे से मैं बदला लूंगा। हुआ 1970 के विश्व कप का सेमीफाइनल मुकाबला उरुग्वे से था। पहले ही मन बना लिए थे ब्राजील वाले कि आज आएंगे तो इनको पेलेंगे बहुत अच्छे तरीके से, और पेले ने पेला भी बहुत अच्छे तरीके से। हुआ कुछ यूं कि एक गोल से पिछड़ने के बाद भी इस मुकाबले में उरुग्वे को ब्राजील ने तीन एक के अंतर से हराया और 1950 का जो भूत था, जो बदला था, पेले ने ले लिया, ब्राजील की टीम ने ले लिया। कहीं ना कहीं ब्राजील के फैंस का दिल हल्का जरूर हो गया था। फाइनल मुकाबला था इटली के साथ, वो इटली जो काफी ज्यादा उस टाइम मजबूत भी थी और आ, मजबूत इसलिए और अब टक्कर के लायक थी और अच्छा खेल कर जो है फाइनल में पहुंची थी। और अपने आत्मकथा में पेले ये भी लिखते हैं कि जो मुकाबला होना था इटली के साथ, हम लोगों ने पहले से ही मन बना लिए थे कि भैया सिर्फ और सिर्फ जो है हम अटैक ही अटैक करने वाले हैं। इसी वजह से फाइनल के विरुद्ध जो फाइनल की स्टार्टिंग इलेवन थी उसमें चार चार फॉरवर्ड खेल रहे थे। पेले, तोस्ताओ सेंटर फॉरवर्ड थे, वहीं रिवेलिनो और जायरजीनियो विंग में खतरे की तरह मंडरा रहे थे। और इस मुकाबले में, फाइनल मुकाबले में जो है पेले ने एक हेडर भी मारा जो काफी ज्यादा लोकप्रिय हुआ था और इसमें एक गोल जो फाइनल में चौथा और यादगार गोल जो सबसे ज्यादा यादगार था वो कार्लोस अल्बर्तो ने किया था। उन्होंने पेले के पास से एक थंडरबोल्ट गोल्ड, माफ कीजिएगा, पेले के पास एक थंडरबोल्ट गोल दागा था उन्होंने। ये पेले का सातवां असिस्ट भी था गोल मतलब टूर्नामेंट में, और पेले ने टोटल चार गोल किए थे। 1970 का फाइनल मुकाबला जो है ब्राजील ने इटली को हराकर जीत लिया था और इस जीत के बाद इस जीत के बाद ब्राजील के जो डिफेंडर हैं तार्चिसियो बुर्गनिच, उन्होंने पेले के बारे में यह कहा था, पेले के बारे में उन्होंने यह सोचा था, अरे यार ये तो मांस का ही हाड़ वाला आदमी है ना, हाड़ मांस का ही तो आदमी है, हैं? तो इसको हम झेल लेंगे। लेकिन वो गलत साबित हुए थे। उन्होंने बाद में माना कि ये वो इंसान जो है ना, सिर्फ वो इंसान नहीं था, वो अलग ही ग्रह का प्राणी था। 1970 का विश्व कप सिर्फ और सिर्फ पेले के लिए जाना जाता है, क्योंकि इस विश्व कप में पेले ने बता दिया था कि वो महान फुटबॉलर क्यों है और उनके जैसा फुटबॉलर कभी कोई पैदा होगा ही नहीं, चाहे कितना भी कर ले। और जब भी फुटबॉल के बारे में बात की जाएगी, पेले का नाम हमेशा अदब के साथ और सबसे ऊपर लिया जाएगा, उसके बाद ही किसी फुटबॉलर का नाम लिया जाएगा। ये 1970 का विश्व कप सिर्फ और सिर्फ पेले के ही बारे में था। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और एक छोटी सी कोशिश थी, बिना रीटेक लिए हुए मैंने <laughs> बोला है, तो माफ कीजिएगा जो भी गलतियां हुई है। बट हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।